रादे कृष्णा एवरीवन वेलकम और वेलकम बैक तो माय योट्यूब चैनल मैं हूँ काजल सेंग और स्वागत है आपका आज के इस नए व्लॉग में I hope आप सब बहुत अच्छा कर रहे होंगे बहुत अच्छे होंगे मॉटिवेटेड होंगे और अपने गोल के पती फोकस्ट होंगे और आजकल मेरा जादा तो भूक ने लगती मुझे आज भी जादा भूक ने लग रही पर मुझे बहुत जादा प्यास लगता है तो सुबा उटके मेरा गला सुखा हुआ था तो मैंने सबसे पेले पानी पिया, उसके बाद जल्दी से जाकर मैं नहा कर तयार हो गई और यहाँ पर त्यार होने के बाद, सबसे पहले मैंने शुरे भगवान को जलरपन किया, क्योंकि हमारे हाँ शुरे देवता को जल चराने के बाद ही बागी पूजा शुरू कियाती है, मैं अपनी बात करूँ तो वैसे मैं बच्पन से ही बहुत स्प्रेच्वल रही हूँ, पूजा पाट करने में मेरी बच्पन से ही काफी रूची रही है लेकिन पिछले कुछ समय से जो इन सारी चीजों ने में लाइफ में बहुत हैविली चेंज़ लेकर आए हैं मुझे बहुत शांती फील होती है मुझे ऐसा लगता है कि जैसे हम घंटो कोई रील्स देखने में या शॉट्स देखने में या फेस्बुक फीट्स इंस्टा फीट्स देखने में हम अपना समय बरबाद करते हैं उसे कहीं जादा हम अगर स्परिच्वल चीजों में अपना समय दें तो हमारे भीतरी ग्रोथ बहुत जादा होती है इनर ग्रोथ बहुत जादा होती है और हम strong बनते हैं और हमें बहुत positivity मिलती है और कहीं न कहीं social media हमें positivity तो नहीं देता है हम सब जानते कि हम बहुत सारे तरह के content अपने अंदर जमा कर लेते हैं और उन content से जो emotions निकलते हैं वो सारे emotions हमारे अंदर इतने heavy हो जाते हैं कि हम एक decision life में नहीं ले पाते हैं और हम mental peace के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है और इन साही चीजों के वज़ा से मैं spiritually अपना समय व्यतीत करना जादा पसंद करती हूं और मैं चाहती हूं कि मैं आप लोगों के साथ भी वही चीजे शेयर करूं और मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के साथ अपनी यह जर्णी शेयर करके और आजकल मैं एक बुक पर रहे थी eight powers within you और इस बुक में जो बहुत अच्छी लाइन लिखी थी कि हम कल से शुरुआत नहीं कर सकते हैं लेकिन हम आज से शुरुआत करके अपने आने वाले कल को जरूर बदल सकते हैं जो एक बहुत ही पावरफुल लाइन है और उसके बाद बात करें तो मैं थोड़ी देर के लिए मार्केट गई थी और उसके बाद क्योंकि हमें डॉक्टर से दिखवाना था और कुछ काम था और उसके बाद वापस आके अल्रेडी शाम होने में बहुत कम समय ही बचा था तो मैंने बिहाद स्पेशल की थोड़ी रीडिंग की और इसमें मैंने एक से और गंटे ये बुक परहा होगा थोड़ा बहुत मैं यह नहीं बोलूगी कि मेरा बहुत जिदा कॉंसेंट्रेशन था इस जगह पे क्योंकि मैं थोड़ा सा थक भी गई थी क्योंकि एक तो फास्टिंग में अगर आप कहीं बाहर जाओ तो ये बहुत हेक्टिक हो जाता है और उसके बाद मैंने पहले अपने वो ख्लास पूरी की और ऊसकी बात करें तो यह से राइटिंग वाले टॉपिक पर ख्लास थे क्योंकि प्रिलिम्स कि अब खतब हो चुके हैं तोara göz count की एं तो यहां पर ऐसे राइटिंग का मैंने दो घंटे की क्लास लिया और जिसमें स्थार्टिंग में थो उन्होंने दिखाए और थोड़े डिसकस किये जो कि बहुत अच्छा था हमें पता चला कि exactly कौन-कौन से questions पूछे गए हमें कहीं और नहीं ढूनना पड़ा और यह चीज मुझे काफी अच्छी लगी और उसके बाद इन्होंने आई-एस के भी ऐसे वाले questions हमारे साथ share किये जिससे एक अच्छा सा comparison हो गया तो आज के व्लॉग के लिए बस इतना ही और I hope आपको यह व्लॉग अच्छा लगा होगा and I'm really sorry I know कि मैं बहुत ज़्यदा regular नहीं हूँ बट मैं कोशिश कर रहे हूँ fasting परहाई सब कुछ manage करने की I hope आप समझोगे आपको मिलते हैं फिर नए व्लॉग के साथ